ओम शांति। 24 अप्रैल। बाबा हम सभी को याद दिला रहे हैं, ये पुरुषोत्तम संगम युग है। इसमें ही तुम मनुष्य देवता बनते हो, पुरुषोत्तम बनते हो। इस युग को ही कोई नहीं जानता। इसमें ही तुम आत्माओं का मिलन परमात्मा से होता है। यही सच्चा कुंभ है तुम्हारा। हम सभी ब्रह्मावत्स जिनका मिलन भगवान से हुआ है, कितने भाग्यवान हैं। बाबा याद दिला रहे हैं। गाते थे आत्मा परमात्मा अलग रहे बहु काल, अब अलग रहे तो अब मिलन हुआ। तुम जो देवी देवता थे, तुमने बहुत भक्ति की है। आधा कल्प तुम ब्रह्मा के दिन में थे, फिर आधा कल्प तुमने भक्ति की तो ब्रह्मा की रात में आ गए। अब मुझसे तुम्हारा मिलन हुआ है। मैं आया हूं तुम्हें पावन बनाने के लिए, विधि बताता हूं। मैं पतित पावन हूं, मुझे याद करो तो तुम पावन बन जाओगे। बाबा कह रहे हैं, देवी देवता धर्म की आत्माएं जो और और धर्मों में भी चली गई हैं, वे जो कन्वर्ट हो गए, किसी ने दो जन्म लिए, किसी ने चार लिए, वे वापिस अपने धर्म में आ जाएंगी और उनका भी बाप से मिलन होगा। थोड़ा होगा, अंत में होगा। यही सृष्टि ड्रामा का राज है कि जिस आत्मा का जो मूल धर्म है, बीच में वो किसी भी धर्म में चली गई हो, अंत में वो अपने मूल धर्म में ही आ जाएगी। तो बाबा हम सबको स्मृति दिला रहे हैं, मुझे बोलने के लिए शरीर चाहिए, मैं ज्ञान का सागर हूँ, सुख शांति का सागर हूँ, मैं ही तुम्हें सत्य ज्ञान देता हूँ। मुझे शरीर चाहिए तो मैंने इस ब्रह्मा के तन में प्रवेश किया है। लोग पूछते हैं भगवान की भाषा क्या है, तो ऐसे तो नहीं मैं सबकी भाषा बोलूंगा, मैं हिंदी में ही बोलता हूँ, क्योंकि रथ की जो भाषा होती है जिसमें भगवान आते हैं, वही लैंग्वेज शिव बाबा भी यूज करते हैं। वो तो स्वयं में निराकार है, निराकार रूप में किसी की कोई भाषा नहीं होती, लेकिन जब देह में आते हैं, ब्रेन से जुड़ते हैं, तो उस मनुष्य की भाषा ही आने वाली आत्मा यूज करती है। तो बाबा कह रहे हैं, मैंने तुम्हें आत्मा का ज्ञान दिया है, मैं तुम्हें आकर देही अभिमानी बनाता हूं, सोल कॉन्शियस बनाता हूं। आत्मा का ज्ञान संसार में किसी को नहीं रहा।
भले ही गीता में भी आत्मा का ज्ञान है, लोग भी आत्मा आत्मा करते हैं, लेकिन सोल कॉन्शियस बनाने का काम किसी ने नहीं किया। बाबा आकर हमें सोल का ज्ञान देकर सोल कॉन्शियस बनाते हैं, हमारे बॉडी कॉन्शियस को, हमारे देह अभिमान को छुड़वाते हैं, क्योंकि इस देह भान से ही दुख उत्पन्न हुआ है, देह भान से ही लड़ाई झगड़े हुए हैं, विकार आए हैं। अब तुम्हें बाबा आत्माभिमानी बनाते हैं तो तुम इन सबसे छूट जाते हैं। बाबा याद दिला रहे हैं अभी गुह्य ज्ञान, तुम आत्माएं परम धाम में थी, तुम निराकार स्वरूप में थी, तुम यहाँ आए, देवता बने, पुनर्जन्म लिए, एक शरीर छोड़ दूसरा लेते रहे। ये ड्रामा चलता आया, ये पांच हजार वर्ष का खेल अब पूरा हुआ, अब तुम्हें घर वापस जाना है। ये ड्रामा किसने बनाया? लोग पूछते हैं, तुम उन्हें समझाओ ये बना बनाया है, नया सो पुराना होता है, पुराना सो नया होता है। भगवान आकर इसको पुराने से नया बनाते हैं। बाकी ये प्रश्न नहीं ये कब बना और कब समाप्त होगा, ये अनादि अविनाशा है, अविनाशी है, साइक्लिक ऑर्डर में चलता ही रहता है। ये बात बाबा बहुत अच्छी तरह हमको समझा रहे हैं। बाबा कह रहे हैं तुम्हें अब इस पुरानी दुनिया से वैराग आता है, क्योंकि इसमें दुख ही दुख है, अशांति है, पाप है। तुम्हें अब इस इसे छोड़कर घर वापस जाना है, तो तुम्हें पवित्र बनना है। बाबा बहुत अच्छी बात कह रहे हैं, मैं जो तुम्हें ज्ञान सुनाता हूं तुम वही सुनो। बहुत सारी इविल बातें सुनते सुनते तुम नीचे उतरते आए हो, पाप आत्मा बनते आए हो। अब कुछ भी इविल बातें न सुनो, मैं तुम्हें अव्यभिचारी ज्ञान दे रहा हूं। एक परमात्मा एक ज्ञान, वही सुनो, उससे ही तुम्हारी श्रेष्ठ गति होगी। तुम तो देह लेते हो, छोड़ते हो, लेकिन तुम्हारा इस देह से मोह हो जाता है। लेकिन तुम्हें नष्टो मोहा बनना है। देवी देवताओं का गायन है, देवी देवता नष्टो मोहा थे। नष्टो मोहा राजा की कहानी है देवयुग की। वहां शरीर स्वेच्छा से छोड़ देते हैं, बस फीलिंग होती है अब ये शरीर बूढ़ा हो गया, मुझे ये शरीर छोड़ के बच्चे के शरीर में जाना है। रोना पीटना दुख अशांति कुछ भी नहीं होती, क्योंकि देह से ममत्व ही नहीं होता। ये ममत्व ही तो बहुत कष्ट देने वाला है आत्माओं को। हमें निर्मोही बनना है। बाबा पुनः पुनः हमें याद दिला रहे हैं।
भारत में एक आदि सनातन देवी देवता धर्म ही था, उस धर्म को सभी भूल गए हैं, वही फाउंडेशन है। सन्यासी लोग भी उस धर्म को नहीं जानते। सन्यास तो बाद में प्रारंभ हुआ। सन्यासियों का भी ये एक अलग धर्म है, बाबा उसको याद दिला रहे, क्योंकि उनकी रीति रस्म सब कुछ अलग होता है। तो बाबा हमें कह रहे हैं तुम्हारा असली धर्म देवी देवता धर्म था, तुम नीचे उतरे, लेकिन मनुष्यों ने कल्प की आयु लाखों वर्ष दिखा दी है। इसलिए देवी देवता धर्म, देवी देवता स्वरूप की अविद्या हो गई, उसका किसी को पता नहीं चल रहा है। अब बाबा ने तुम्हें आके समझाया है, लाखों वर्ष का कल्प नहीं है। कोई चालीस हजार का बोलते हैं, कोई कहते हैं कलयुग के अभी दस हजार साल बाकी हैं। भिन्न भिन्न मत हैं संसार में। बाबा ने कहा इससे तुम कंफ्यूज हो गए हो। अब मैंने आकर तुम्हें सत्य ज्ञान दिया है कि तुम्हें ये पांच हजार वर्ष का खेल अब पूरा हुआ है। ये खेल किसी ने बनाया नहीं है, मैं आता हूं इसको नया बनाने। अब तुम्हें वापस घर चलना है, फिर सतयुग में आना है, फिर पूरा पाठ बजाना है और फिर मैं आऊंगा और तुम्हें घर ले जाऊंगा। तो बाबा हम सभी को ये चक्र का बहुत ही सहज और सुंदर ज्ञान दे रहे हैं। बाबा ने कहा वरदान में तुम्हें फॉलो फादर करना है तीव्र पुरुषार्थ के लिए। फॉलो फादर नहीं करते तो कुछ का कुछ कर लेते हैं, फिर कंफ्यूज होते हैं, फिर डिस्टर्ब होते हैं, सरल मार्ग कठिन बन जाता है। ब्रह्मा बाबा हमारे सामने है, उसे फॉलो करना। आपकी कुछ भी समझना है, फॉलो करने का अर्थ होता है बाबा जो कुछ मुरलियों में सुना रहे हैं उसे फॉलो करना, यानी उसे धारण करना, उसे मान लेना। स्लोगन याद दिला रहा है, सारे गुण धारण करने के लिए चित्त को सरल बनाओ। जब हम सरल चित्त होते हैं तो सब धारणाएं हमारे अंदर सहज हो जाती हैं। तो आज सारा दिन हम सुदर्शन चक्रधारी होकर रहेंगे। आत्मा सतयुग से कैसे चक्र लगाते लगाते एंड में आई है और अब हमें सब कुछ छोड़कर घर वापस जाना है। तो अपने पांच स्वरूपों का अभ्यास हर घंटे में करेंगे। ओम शांति।
To watch Peace of Mind channel videos on YouTube, subscribe us on youtube.com slash TV Peace of Mind. Just a click for a peaceful life.